Salman Khan ने weekend ka waar पर मंच पर आते ही Rajat Dalal को कहा कि मेरे माँ बाप पर क्या बीती है, मैंने वो सारी चीज़ें देखी हैं, इसीलिए अब मैं चाहता हूं कि तुम ऐसा कुछ भी ना करो कि किसी के माँ बाप को टेंशन हो, किसी के माँ बाप पर बहुत बुरी बीते। जी हां, जमकर फटकार लग चुकी है Rajat Dalal को लेकर। यहां पर Salman Khan ने सभी घर वालों को भी कई सारी चीज़ें सुनाई हैं, लेकिन Rajat Dalal ने अब Salman Khan से दोनों हाथ जोड़कर माफी मांग ली है। क्या किया था Rajat Dalal ने, किस वजह से Salman Khan पूरी तरह से भड़कते हुए नजर आए हैं Rajat Dalal के ऊपर और रजत है कि मुंह छुपाते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं, लेकिन चैनल पर पहली बार आए हो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे। दरअसल आपको बता दें कि weekend ka waar इस वाले सेकंड weekend ka waar पर Salman Khan इतना ज्यादा गुस्से में नजर आए जैसा इससे पहले कभी भी Salman Khan weekend ka waar पर देखने को नहीं मिले। सलमान ने सीधा सीधा Rajat Dalal को कहा कि तुमने जो गंदा आरोप लगाया है Avinash Mishra के ऊपर कि लड़कियां जो हैं वो Avinash Mishra के साथ सेफ नहीं हैं, तुमने ये नेशनल टेलीविजन पर बात कही है, तुम्हें हर एक चीज सोच समझ कर कहनी चाहिए क्योंकि तुम्हें चौबीसों घंटे पूरा का पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। तुमने जो ये आरोप लगाया, तुमने ये सोचा कि अविनाश के माँ-बाप पर क्या बीती होगी, उनके माँ-बाप को कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा होगा। जी हां, Rajat Dalal को Salman Khan ने जमकर फटकार लगाई और कहा कि जिस तरह से अविनाश के माँ-बाप को इस समय फील हो रहा है, जिस तरह से अविनाश के माँ-बाप इस समय इतनी मुश्किलों से गुजर रहे होंगे, मेरे पेरेंट्स भी इस मुश्किलों से गुजर चुके हैं, क्योंकि जो इल्ज़ाम आपने अविनाश पर लगाए हैं, जो इल्ज़ाम चुम ने भी यहाँ पर सारी दुनिया के सामने Avinash Mishra पर लगाए, वो सारे के सारे इल्ज़ाम मुझ पर भी लग चुके हैं। इसलिए मैं ये महसूस कर सकता हूँ कि Avinash Mishra के माँ-बाप इस समय कितनी सारी मुश्किलों से गुजर रहे होंगे। तो मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ कि नेशनल टेलीविज़न पर जो भी बात तुम कहते हो वो सोच समझ कर कहनी चाहिए। तुमने इतना बड़ा इल्ज़ाम, इतना गंदा आरोप Avinash Mishra पर लगाया ही कैसे? यहाँ पर Salman Khan जैसे जैसे ये बातें कहते नजर आएंगे आपको, अब यहाँ पर अविनाश तो कहीं ना कहीं खुश होते नजर आएंगे, इमोशनल होते नजर आएंगे, लेकिन Rajat Dalal के चेहरे का रंग पूरी तरह से सफेद पड़ने वाला है, फीका पड़ने वाला है और चुम के भी पूरी तरह से होश उड़ जाएंगे। और चुम तो ये कह देगी कि सर मैंने तो ये बात कही ही नहीं कि इसके साथ लड़कियां सेफ नहीं हैं। वहीं Esha Singh जो है, Alice Kaushik पूरी तरह से अविनाश का साथ देती नजर आएंगी, जिस तरह से पूरे हफ्ते वो अविनाश का साथ देती नजर आई। यानी Salman Khan इस weekend ka waar पर अविनाश को पूरी तरह से प्रेज करते हुए नजर आने वाले हैं। ऐसे में आप इसमें किसकी तरफ है, अविनाश या Rajat Dalal? कमेंट जरूर करें और ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।